Hello friends, welcome to my study feed of physical education channel. दोस्तों, न्यू प्रैक्टिस सेट का ये बीसवां प्रैक्टिस है। M P work two three, U P T G T P G T, U P L T grade, B P S C T R E four and अन्य सभी Physical Education competition के लिए डेली बेसिस में मैं प्रैक्टिस करा रही हूँ। ये सभी प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस में आए हुए क्वेश्चंस हैं और इसे करने के बाद में जैसे कि सभी लोगों का कमेंट था कि यूथ कंपटीशन के सारे क्वेश्चंस को कंप्लीट कराइए, तो उसे भी कराऊंगी। और स्टेट स्टेटमेंट्स बेस पे जो क्वेश्चंस आते हैं उस प्रकार के भी क्वेश्चंस लाऊंगी, आप टेंशन न लीजिए। और जो भी क्वेश्चंस का कोई आंसर गलत होता है आप कमेंट करके बता दीजिए, बस मैं नेक्स्ट वीडियो में उसको ज़रूर क्लियर कर दूंगी। एंड आपको आता है तो आप उसका आंसर भी बता सकते हैं। तो चलते हैं आज के क्वेश्चंस की तरफ। क्वेश्चन नंबर वन है, किस संधि में अस्थि को 360 डिग्री में घुमाया जा सकता है? तो दोस्तों आप सबको पता है जो बॉल एंड सॉकेट ज्वाइंट्स होता है, जिसमें सभी दिशाओं में गति संभव है, सभी प्रकार की गतियां संभव हैं, जिसमें हमारा hip joint and shoulder joint आता है। क्वेश्चन नंबर टू है, पेनाल्टी कॉर्नर किस खेल से संबंधित है? तो दोस्तों आप सबको पता है कि यह पेनाल्टी कॉर्नर हॉकी से रिलेटेड है। यदि पेनाल्टी किक का था तो किक शब्द जितने भी आएंगे वो फुटबॉल से रिलेटेड हो जाएगा, लेकिन पेनाल्टी कॉर्नर किससे रिलेटेड है? हॉकी से। और penalty stroke, right back, centre forward, centre half, centre line, line man, tie breaker, bully, roll on, ये शब्द भी हॉकी से संबंधित हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री है, हॉकी स्टिक का वजन कितना होता है? तो दोस्तों हॉकी स्टिक का वजन जो है कहीं छब्बीस औंस तो कभी अट्ठाईस औंस, यहाँ पे अट्ठाईस औंस आंसर दिया हुआ है। हॉकी स्टिक का जो वजन होता है अट्ठाईस औंस होता है। क्वेश्चन नंबर फोर है, बास्केटबॉल से संबंधित ट्रॉफी है। तो दोस्तों बास्केटबॉल से संबंधित ट्रॉफी है M S Arjun Raja trophy, M S Arjun Raja trophy. यहाँ पे जो है पूर्णिमा ट्रॉफी आपका है बैडमिंटन, सॉरी दोस्तों वॉलीबॉल से संबंधित, वॉलीबॉल महिला। एंड ध्यानचंद ट्रॉफी जैसा कि आप नाम से ही परिचित हैं, हॉकी से रिलेटेड है। क्वेश्चन नंबर फाइव है, लाल रक्त कणिकाओं की आयु मानव में होती है। दोस्तों आप सबको पता है कि लाल रक्त कणिकाओं की आयु जो है नब्बे से एक सौ बीस दिन होता है। नब्बे से एक सौ बीस दिन यहाँ पे दिया नहीं है तो सौ से एक सौ बीस दिन राइट आंसर हो जाएगा।
एंड डब्ल्यूबीसी का जीवन काल एक से चार दिन और प्लेटलेट्स यानी थ्रोम्बोसाइट्स का आठ से दस दिन होता है। क्वेश्चन नंबर छः है खो खो फेडरेशन ऑफ इंडिया की स्थापना कब हुई? Kho Kho federation of India K K F I की स्थापना हुआ 1960 में। कब हुआ? 1960 में। क्वेश्चन नंबर सेवन है, आधुनिक मनोविज्ञान अध्ययन का संबंध है। तो आप सबको पता है modern psychology is related to the study of behaviour, ठीक है, तो व्यवहार से संबंधित है। जैसा कि मैं आपको कई बार बता चुकी हूँ आप सबको कि मनोविज्ञान को सबसे पहले, मनोविज्ञान का जो शाब्दिक अर्थ है वो यूनानी यानी ग्रीक भाषा के साइकोलॉजी शब्द से मिलकर बना है, जो साइके प्लस लोगस शब्दों से मिलकर बना है। साइके का मतलब होता है आत्मा यानी सोल, और लोगस का मतलब अध्ययन यानी आत्मा का अध्ययन, इसका शाब्दिक अर्थ होता है। मनोविज्ञान को सबसे पहले आत्मा, फिर मन, फिर चेतना, फिर व्यवहार कहा गया। वर्तमान में इसे व्यवहार का विज्ञान कहा जाता है। मनोविज्ञान को आत्मा का विज्ञान कहा अरस्तु, प्लेटो, डेकार्ट ने सोलहवीं शताब्दी में, और मनोविज्ञान को मन मस्तिष्क का विज्ञान कहा सत्रहवीं शताब्दी में पेम्पोनोजी ने, जो इटली के मनोवैज्ञानिक थे। और चेतना का विज्ञान उन्नीसवीं शताब्दी में William Wundt, William James Weiss आदि ने किया। और व्यवहार का विज्ञान बीसवीं शताब्दी में Watson, Woodworth, Skinner, Thorndike, McDougall ने कहा। मनोविज्ञान को निश्चित या शुद्ध मनोविज्ञान वाटसन ने कहा। मनोविज्ञान के पिता हैं विलियम वुंट। क्वेश्चन इस प्रकार से पूछा जाता है कि प्रायोगिक मनोविज्ञान या व्यवहारिक मनोविज्ञान के पिता कौन है, तो विलियम वुंट। आधुनिक मनोविज्ञान के पिता हैं विलियम जेम्स। खेल मनोविज्ञान के पिता हैं कोलमैन ग्रिफिथ। शिक्षा मनोविज्ञान के पिता हैं थॉर्नडाइक। व्यवहारवाद के जन्मदाता है वाटसन। व्यवहार, व्यवहारिक मनोविज्ञान पूछेगा तो पिता हैं विलियम वुंट, लेकिन व्यवहारवाद के जन्मदाता है वाटसन। कैलिस्थेनिक शिक्षा मनोविज्ञान का आरंभ किया प्लेटो ने। मनोविज्ञान की प्रथम प्रयोगशाला विलियम वुंट ने अठारह सौ उन्यासी में जर्मनी के लीपजिग शहर में खोला। प्रिंसिपल ऑफ साइकोलॉजी पुस्तक प्रकाशित हुई 1890 में विलियम जेम्स के द्वारा। क्वेश्चन नंबर एट है, गर्मी में लू से पीड़ित व्यक्ति को किस प्रकार का प्राथमिक उपचार देना चाहिए? तो जो प्राथमिक उपचार फर्स्ट एड है, गर्मी में लू से पीड़ित व्यक्ति को क्या करना चाहिए? क्या उसको कुछ समय के लिए सूर्य के प्रकाश में रखना चाहिए? नो दोस्तों, उसको पीड़ित व्यक्ति को ठंडे स्थान पर लिटाना चाहिए। पीड़ित व्यक्ति को ठंडे स्थान पर लिटाना चाहिए। उसके पश्चात सामान्य होने पर पानी वानी जो भी देना है वो देना चाहिए। क्वेश्चन नंबर नाइन है, इनमें से किसने इतनी सफलता से खेलों में आम रुचि को बढ़ावा दिया?
तो दोस्तों वो रहा आपका रेडियो टेलीविज़न पर सीधा प्रसारण, live broadcasting radio and television, जिसे घर घर तक खेलों के बारे में लोग जाने। ठीक है, रेडियो टेलीविज़न पर सीधे प्रसारण से खेलों को अति तीव्रता से आम लोगों तक बढ़ावा दिया गया। दिन प्रतिदिन खेलों के सजीव प्रसारण ने सभी वर्ग के लोगों में इनकी क्या किया, लोकप्रियता को बढ़ावा दिया। क्वेश्चन नंबर दस है, कुशल योजना प्रारंभ की जाती है। तो दोस्तों efficient planning is started when, तो आप कुशल योजना कब प्रारंभ करेंगे? जब आप स्किल पर मास्टरी हासिल कर लेंगे। तो after attending full proficiency in the art, यानी कला पर पूर्ण कुशलता प्राप्त करने के पश्चात हम कुशल योजना प्रारंभ करते हैं। क्वेश्चन नंबर इलेवन है, वॉलीबॉल में सर से ऊपर बॉल का पास देना, यानी कि ओवरहैंड पास इसे बोला जाता है। तो इसमें दोस्तों हम दोनों हाथों की उंगलियों का प्रयोग करते हैं। जैसा कि आप वॉलीबॉल खेलते हैं तो आप सबको पता ही है। तो ओवरहेड पास देने के लिए दोनों हाथ चेहरे के सामने होना चाहिए, कोहनियाँ मुड़ी हुई होना चाहिए, शरीर के कॉफ़ी पास होने चाहिए, माथे के सामने तथा उंगलियों की टिप्स से पास देना चाहिए। ऐसा करते हुए घुटने तथा बाजू पास देने की दिशा में खुलनी चाहिए। किसके मापन के लिए वेट स्पायरोमीटर का प्रयोग किया जाता है? तो दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं, रक्तदाब ब्लड प्रेशर के लिए स्फिग्मोमैनोमीटर का प्रयोग किया जाता है। नाड़ी गति पल्स रेट के लिए स्टेथोस्कोप का। तो यहाँ पे स्पायरोमीटर का प्रयोग, वेट स्पायरोमीटर का वाइटल कैपेसिटी यानी कि जैविक क्षमता, अधिकतम श्वसन ग्रहण करने की क्षमता को मेजर किया जाता है। जैसा कि आप जानते हैं जैविक क्षमता क्या होता है, वाइटल कैपेसिटी, कि यह फेफड़ों की वह क्षमता होती है जो एक बार पूर्ण रूप से अंतःश्वसन यानी इंस्पायरेशन करके पूरे बल के साथ जो हवा बाह्य श्वसन द्वारा बाहर निकाली जाती है उसकी मात्रा को हम वाइटल कैपेसिटी कहते हैं। दोस्तों यहाँ पे की पॉइंट होगा सब हवा की सबसे बड़ी मात्रा या पूरे बल के साथ, ये प्रयोग जरूर होगा, तो आप ध्यान रखिएगा। तो वाइटल कैपेसिटी की कुल मात्रा छियालीस सौ एम एल होती है, तो उसमें अंतर्गत वाइटल कैपेसिटी ज्ञात करने का सूत्र होता है tidal volume plus complementary air plus supplementary air. तो टाइडल वॉल्यूम जो होता है सामान्य अवस्था में जो हम सांस अंदर लेते हैं बाहर छोड़ते हैं उसी को टाइडल वॉल्यूम कहा जाता है। प्राणवायु जो पाँच सौ एम एल होता है, ठीक है, तो टाइडल वॉल्यूम कितना हो गया आपका पाँच सौ एम एल।
एंड फिर होता है कॉम्प्लीमेंट्री एयर, पूरक वायु, यानी सामान्य श्वास के बाद यदि वायु और जोर से श्वास लेकर फेफड़ों में भरी जाए यानी इंस्पायरेशन किया जाए तो उसे हम कॉम्प्लीमेंट्री पूरक वायु कहते हैं, जो तीन हज़ार एम एल होता है। कितना होता है? तीन हज़ार एम एल। उसके बाद गहरी श्वास लेकर के इंस्पायरेशन किए, फिर गहरी श्वास लेकर के एक्सपायरेशन बाहर निकालेंगे। तो सप्लीमेंट्री एयर क्या होता है? गहरी श्वास द्वारा वायु को बाहर निकालना, एक्सपायरेशन करना सप्लीमेंट्री एयर होता है, जो जिसकी मात्रा ग्यारह सौ एम एल होती है। इन तीनों को जोड़ने पर आपका आ जाएगा छियालीस सौ एम एल। ठीक है, कितना आ जाएगा? छियालीस सौ एम एल। लेकिन इन सब के पश्चात एक होता है रेसिड्यूल एयर, अवशिष्ट वायु, यानी पूरे बल के साथ एक्सपायरेशन बाह्य श्वसन के पश्चात फेफड़ों में जो बची हुई वायु होती है उसे हम रेसिड्यूल एयर कहते हैं, जो बारह सौ एम एल होता है। तो छियालीस सौ एम एल में बारह सौ एम एल आप जोड़ देंगे तो टोटल टोटल लंग कैपेसिटी आ जाता है। टोटल लंग कैपेसिटी आपका अंठावन सौ एम एल यानी कि पाँच दशमलव आठ लीटर होता है। टोटल लंग कैपेसिटी ज्ञात करने का सूत्र होता है vital capacity plus residual volume. तो वाइटल कैपेसिटी कितना है? छियालीस सौ एम एल। रेसिड्यूल वॉल्यूम है आपका बारह सौ एम एल। दोनों को जोड़ेंगे तो आपका हो जाएगा अंठावन सौ एम एल यानी कि पाँच दशमलव आठ लीटर। इस प्रकार जब पूछा जाएगा कि वाइटल कैपेसिटी कितना होता है तो वाइटल कैपेसिटी छियालीस सौ एम एल और टोटल लंग कैपेसिटी जो है होता है फेफड़ों की कुल क्षमता अंठावन सौ एम एल, पाँच दशमलव आठ लीटर। क्वेश्चन नंबर तेरह है, माइकल जॉर्डन किस खेल से संबंधित है? माइकल जॉर्डन किस खेल से संबंधित है? तो दोस्तों माइकल जॉर्डन जो है वो बास्केटबॉल से संबंधित है। सत्रह फरवरी उन्नीस सौ तिरसठ को ब्रुकलिन न्यूयॉर्क में जन्मे माइकल जॉर्डन एक पूर्व बास्केटबॉल खिलाड़ी हैं। क्वेश्चन नंबर चौदह है, मेरुदंड की कितनी, कितनी हड्डियों से मिलकर बना है? The spine is made of of how many bones. तो आप सबको पता है दोस्तों ये तैंतीस हड्डियों से मिलकर बना हुआ है और वयस्क होने पर ये छब्बीस ही बच जाता है। तैंतीस हड्डियों से मिलकर बना है। इसको सात भा, पांच भागों में बांटा गया है। पहला जो है आपका होता है सर्वाइकल बोन सात होती है, फिर वक्ष वाला बोन आपका होता है बारह, एंड कमर वाला बोन होता है आपका जो लंबर रीजन में होता है पाँच, और सेक्रल जो होता है आपका पाँच, और कॉक्सीजियल होता है आपका चार। लेकिन ये आपके सेक्रल जो है पांचों मिलकर बाद में एक हो जाती है और कॉक्सीजियल भी पांचों मिलकर बड़े होने पर एक हो जाती है। तो कुल मिलाकर के आ, बचा कितना?
छब्बीस हड्डियाँ बचती हैं। ठीक है, कुल छब्बीस हड्डियाँ हड्डियाँ बचती हैं वयस्क होने पर। बच्चों में पूछेगा तो तैंतीस, वयस्कों में पूछेगा तो छब्बीस, ऐसे ही पूछेगा तो तैंतीस। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, भोजन की ऊर्जा को मापा जाता है। Food energy is measured in, तो आप सबको पता है कैलोरी में मापा जाता है भोजन की ऊर्जा को। भोजन की ऊर्जा को कैलोरी में मापा जाता है। शरीर को कार्य करने के लिए ऊर्जा की आवश्यकता होती है जो भोजन में उपस्थित कैलोरी से ही प्राप्त होती है। जैसे फॉर एग्जांपल एक ग्राम प्रोटीन और कार्बोहाइड्रेट से 4.1 कैलोरी ऊर्जा प्राप्त होती है, बट एक ग्राम फैट यानी वसा से 9.1 कैलोरी ऊर्जा प्राप्त होती है। क्वेश्चन नंबर सोलह है, सेल्डन द्वारा दिया गया वर्गीकरण कौन सा है? आप सबको पता ही है, सेल्डन जरूर पूछता है, कोई पूछे या ना पूछे अच्छे से याद कर लीजिएगा इसको। एंडोमॉर्फिक, मेसोमॉर्फिक, एक्टोमॉर्फिक, यानी गोलकाय, सुडोलकाय एंड लंबकाय। तो आप जानते हैं कि जो गोलकाय बॉडी होता है, एंडोमॉर्फिक यानी कि गोलकाय बॉडी, जिसमें इसको हम विसरोटोनिक भी कहते हैं। इसका जो सोमेटोटाइप होता है सेवन वन वन होता है। एंडोमॉर्फिक शरीर मोटा, कोमल, बहुत खाने की प्रवृत्ति, आराम तलब, विनोद प्रिय, मिलनसार होता है। ये स्ट्रेंथ वाले चीज़ों में ज़्यादा अच्छे होते हैं, जैसे पावर लिफ्टिंग, गोला फेंक, तसरी फेंक, सुमो कुश्ती आदि। एजिलिटी स्पीड में अच्छे नहीं होती। दूसरा होता है पेशी प्रधान संरचना यानी मेसोमॉर्फिक सुडोलकाय बॉडी, जिसे हम सोमेटोटोनिक भी कहते हैं। इसका सोमेटोट्रॉफिक सोमेटोटाइप वन सेवन वन होता है। मेसोमॉर्फिक जो है अस्थि पंजर व पेशियां मजबूत होती है, विकसित मजबूत शरीर होता है, स्वास्थ्य अच्छा, वदन फुर्तीला, साहसी, उत्साही, निडर, सशक्त, अधिकार प्रवृत्ति, कठिनाई में अधिक सक्रिय होते हैं। यह ताकत, चपलता, चाल से संबंधित खेलों के लिए अच्छा होता है। एंड तीसरा होता है अस्थि प्रधान संरचना, एक्टोमोर्फिक बॉडी, जिसे लंबकाय बॉडी कहते हैं। इसको हम सेरिब्रोटोनिक प्रमस्तिष्क प्रधान, इसका दिमाग ज़्यादा विकसित रहता है, लंबा, दुबला, कमजोर, सुंदर होता है। एंड ये सहनशीलता वाले खेलों में जिम्ना और जिम्नास्टिक में ज़्यादा अच्छा होते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है, अनैच्छिक पेशी का दूसरा नाम है, another name of involuntary muscles. दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं अनैच्छिक पेशी को हम अरेखित पेशी, अनस्ट्राइटेड मसल्स कहते हैं, जो हमारे आंतरिक अंगों, जिसे हम इसको स्मूथ मसल्स भी बोलते हैं, जैसे छोटी आंत, बड़ी आंत, जितने भी आंतरिक अंग है वो आपके अनैच्छिक पेशी होती है, जो हमारी इच्छा अनुसार काम नहीं करती है, हमेशा सोते उठते जागते काम करती रहती है। और जबकि रेखित पेशी जो वॉलेंट्री मसल्स होती है, हमारे इच्छा अनुसार काम करती है। हृदय पेशी जो होती है वो हमेशा अनैच्छिक की तरह काम करती है, जीवन पर्यंत चलती रहती है, धड़कती रहती है। जैसा कि आप जानते हैं जो हमारा रेखित पेशियाँ हैं, कंकाल पेशियाँ जिसे स्केलेटल मसल्स बोलते हैं, वॉलेंट्री मसल्स, उसको कंट्रोल करता है सी एन एस यानी सेंट्रल नर्वस सिस्टम। जबकि आपका जो अरेखित और हृदय पेशियाँ होती हैं यानी इनवॉलेंट्री और कार्डियक मसल्स होती हैं, उनको ए एन एस यानी कि ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम कंट्रोल करता है। क्वेश्चन नंबर अठारह है, वंशानुक्रम व्यक्ति की जन्मजात विशेषताओं का संपूर्ण योग है, यह परिभाषा किसने दी है? दोस्तों ये परिभाषा दिया है बी एन झा ने, फेमस परिभाषा है, कभी-कभी आ जाता है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, पुरुषों की तुलना में महिलाओं के शरीर का कौन सा भाग तुलनात्मक रूप से चौड़ा होता है? तो आप सबको पता है पेल्विक वाला भाग ज़्यादा चौड़ा होता है और जिसके कारण इसका आधार जो है नीचे होता है, गुरुत्व केंद्र जो होता है सेंट्रल ग्रेविटी पॉइंट भी नीचे होता है, जिससे पुरुषों की तुलना में जिससे ये संतुलन वाले क्रियाएं पुरुषों से ज़्यादा अच्छा कर लेती हैं। क्वेश्चन नंबर बीस है, बास्केटबॉल खेल की शुरुआत किसने किया था? आप सबको पता है बास्केटबॉल खेल की शुरुआत अठारह सौ इक्यानवे में कैनेडियन डॉक्टर जेम्स नाइस्मिथ के द्वारा अमेरिका में वाई एम सी ए स्कूल में किया गया था। तो यहाँ पे जेम्स नाइस्मिथ आपका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, प्रशिक्षण में स्थानांतरण क्या है? दोस्तों पुरानी ज्ञान को नवीन कार्य करने में या सीखने में उसका प्रयोग करना ही इस प्रशिक्षण का स्थानांतरण है। तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा पुरानी सीख को नवीन अवस्था में प्रयोग करना, applying old learning in new conditions. ये तीन प्रकार का होता है ट्रांसफर ऑफ लर्निंग, जैसे कि पॉजिटिव, नेगेटिव और जीरो ट्रांसफर। जो पॉजिटिव यानी सकारात्मक ट्रांसफर होता है स्थानांतरण, पूर्व ज्ञान का जब नवीन कार्य सीखने में सहायता कर रहा है तो वो सकारात्मक स्थानांतरण है, पॉजिटिव। जब पूर्व का ज्ञान नवीन कार्य सीखने में बाधा उत्पन्न कर रहा है तो वो नेगेटिव ट्रांसफर है। और जब पूर्व का ज्ञान नए कार्य सीखने में न तो बाधा उत्पन्न कर रहा है और न ही सहायता कर रहा है तो उसे शून्य स्थानांतरण कहते हैं। क्वेश्चन नंबर बाईस है, निम्न में से क्या मनुष्य में एक गैर संक्रामक रोग है? Which of the following is not is a non communicable disease in humans. तो यहाँ पे देख सकते हैं हेपेटाइटिस, इन्फ्लुएंजा, तपेदिक। यहाँ पे हेपेटाइटिस, इन्फ्लुएंजा दोनों वायरल डिजीज है, वायरस के द्वारा फैलता है। तपेदिक जो ट्यूबरकुलोसिस होता है यह बैक्टीरिया से फैलता है। और ये तीनों जो है संक्रामक रोग है, जबकि कैंसर जो है आपकी जो लाइफ स्टाइल होता है और अनइवन जो कोशिकाएं जो होती हैं विभाजित हो जाती हैं तब कैंसर होता है। तो यहाँ पे राइट आंसर है कैंसर। क्वेश्चन नंबर तेईस है, किन किन व्यक्तित्व के गुणों के कारण शारीरिक शिक्षक दूसरे से अलग होता है? What are the personality traits that make a physical education stand out? तो दोस्तों प्रभावी आकर्षण, बेहतरीन स्वास्थ्य और उच्च स्तर की सक्षमता होना चाहिए, तब वो दूसरे से अलग दिखता है। यानी कि इम्प्रेसिव चर्म, excellent health and high level of competence होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर चौबीस है, पाठ्य योजना के लाभ भाग हैं। तो दोस्तों एकत्रीकरण होता है, एक साथ करके बच्चों को सूर्य की विपरीत दिशा में अकॉर्डिंग टू हाइट खड़ा किया जाता है। फिर हम प्रस्तावित व्यायाम वार्म अप वगैरह करवाते हैं। उसके बाद हम कौशल अभ्यास स्किल का अभ्यास कराते हैं। फिर लास्ट में हम एक मनोरंजनात्मक गेम कराते हैं, फिर डिसमिस कर देते हैं। तो उपरोक्त सभी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पच्चीस है, मनोरंजन का संबंध क्रियाओं से नहीं संवेगों से है, यह कथन किसका है? तो entertainment is related to emotion not a action, इस कथन को कहा है जॉर्ज रोमनी ने, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर छब्बीस है, लोगों को मुक्त समय का रचनात्मक उपयोग करने के लिए प्रशिक्षित करना कहलाता है। तो दोस्तों यह इस क्वेश्चन का आंसर बहुत जगह दो दो आंसर दिया हुआ है। यहाँ पे तो दिया गया है मनोरंजन यानी कि रिक्रिएशन, कहीं कहीं शिविर भी दिया है। तो लोगों को मुक्त समय का रचनात्मक उपयोग करने की प्रशिक्षित करना यहाँ पे मनोरंजन कहलाता है। आप इस पे कमेंट कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस है, किस रक्त वर्ग को व्यक्ति को सर्वदाता कहा जाता है? Which blood group person is called universal donor? तो सर्वदाता जो सबको दे सकता है वो है आपका ओ। रक्त वर्ग ए ए को देगा, बी बी को देगा, लेकिन ए बी जो है सबका लेगा, सर्वग्राही है। अगर दोस्तों पॉजिटिव नेगेटिव में पूछेगा कि सर्वदाता कौन है तो ओ नेगेटिव होगा, याद रखिएगा, पॉजिटिव मत लगाइएगा। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस है, हमारे शरीर में कितनी जोड़ी पसलियाँ पाई जाती हैं? How many pairs of ribs are found in our body? आप सबको पता है, पेयर्स में पूछेगा तो बारह जोड़ी और ऐसे संख्या में पूछेगा तो बारह दूना चौबीस। अब बीच में क्या होती है? बीच में एक मोटी हड्डी होती है यहाँ पे ये हंसली जाती है, फिर यहाँ पे जो कंधा होता है हमारा ऐसे होता है, फिर यहाँ पे आपका पसलियाँ जुड़ी रहती हैं, पसलियाँ जुड़ी रहती हैं। इस पसलियों के पिंजरे में ही होता है हमारा फेफड़ा। क्वेश्चन नंबर पूछा हुआ था, अब question B P I C T I two में कि फेफड़ा कहाँ पे सुरक्षित रहता है, तो पिंजरे में, ठीक है, पसलियों के पिंजरे में सुरक्षित रहता है। क्वेश्चन नंबर उनतीस है, शरीर निर्माण भोज्य पदार्थों में अधिक पाया जाता है। Which of the following is found of abundance in body building foods. तो दोस्तों बॉडी बिल्डिंग फूड किसे कहा जाता है आप सबको पता है, प्रोटीन को। कार्य के आधार पर भोजन को तीन भागों में बांटा गया है, ऊर्जा प्रदान करने वाले कार्बोहाइड्रेट एंड वसा, शरीर का निर्माण करने वाले बॉडी बिल्डिंग फूड्स है प्रोटीन, एंड शरीर की रक्षा करने वाले रोगों से विटामिन्स एंड मिनरल्स यानी खनिज लवण है। क्वेश्चन नंबर तीस है, बास्केटबॉल में मैच की शुरुआत कैसे होती है? How does a basketball match start. तो दोस्तों जैसा कि यहाँ पे आप जानते हैं कि फुटबॉल, जैसे कि मैंने बताया हुआ है आपको, एक वीडियो भी बनाया हुआ है कि कौन सा गेम कैसे शुरू होता है। फुटबॉल जो है किक ऑफ से शुरू होता है, क्रिकेट बॉलर द्वारा गेंद फेंकने से, हॉकी सेंटर पॉज से, बैडमिंटन, टेबल टेनिस, वॉलीबॉल ये सभी सर्विस से होता है शुरू। और बैडमिंटन जो है हमेशा राइट सर्विस कोर्ट से होता है। बास्केटबॉल जंप बॉल से होता है, खो खो पोल से एक्टिव चेजर शुरू करता है, कबड्डी रेडर द्वारा रेड देने पर, हैंडबॉल थ्रो ऑफ से होता है, ठीक है, थ्रो बॉल से नहीं होता है, थ्रो ऑफ से होता है हैंडबॉल, याद रखिएगा। कुश्ती हाथ मिलाकर, वाटर पोलो स्विम ऑफ से होता है एंड स्क्वैश सर्विस से होता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो बास्केटबॉल खेल होता है शुरुआत जंप बॉल से होता है, लेकिन थ्रो बॉल भी आपका बास्केटबॉल से ही रिलेटेड है, तो यहाँ पे थ्रो बॉल आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगर ऐसे में क्वेश्चन आएगा तो जंप बॉल से आपका स्टार्ट होता है, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हैं सेंटर पास से शुरू होता है आपका हॉकी एंड फ्री थ्रो शब्द आपका फुटबॉल से है और इसलिए यहाँ पे थ्रो बॉल होगा। क्वेश्चन नंबर इकतीस है, प्रतियोगिता कितनी प्रकार की होती है? How many types of competition are there. तो जैसे कि आप जानते हैं ये चार प्रकार की होती हैं प्रतियोगिता, यानी कंपटीशन, नॉकआउट, लीग जिसे राउंड रॉबिन टूर्नामेंट भी कहते हैं, एंड तीसरा कॉम्बिनेशन टूर्नामेंट, चौथा चैलेंज टूर्नामेंट। जिसमें से नॉकआउट भी चार प्रकार का होता है, single knockout, double knockout, सांत्वना टूर्नामेंट एंड बैगनल वाइल्ड एलिमिनेशन टूर्नामेंट।
सांत्वना टूर्नामेंट को कॉन्सोलेशन टूर्नामेंट भी कहते हैं। लीग टूर्नामेंट जो है दो प्रकार का होता है, सिंगल लीग, डबल लीग। इसमें फिक्सचर डालने की तीन विधियाँ होती हैं, cycle, tabular and staircase method. तीसरा होता है कॉम्बिनेशन टूर्नामेंट, जो चार प्रकार का ये भी होता है, knock cum knock out, knock cum league out and league cum league and league cum knockout tournament. चौथा होता है चैलेंज टूर्नामेंट, ये भी दो प्रकार का होता है चैलेंज टूर्नामेंट, लेडर टाइप यानी सीढ़ी प्रकार और दूसरा पिरामिड टाइप। पिरामिड टाइप भी दो प्रकार का होता है, किंग्स टूर्नामेंट और कॉब वेब टूर्नामेंट, जिससे कॉब वेब टूर्नामेंट को स्पाइडर वेब विधि भी कहा जाता है। तो दोस्तों ये था आज के सेशन का इकतीस क्वेश्चन। I hope कि सभी क्वेश्चंस आपको समझ में आए होंगे। जिस भी क्वेश्चन में जो भी डाउट होगा कमेंट में जरूर बताइए, नेक्स्ट वीडियो में मैं उसे क्लियर कर दूंगी। और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर भी कीजिए जिससे और लोगों तक वीडियो पहुँच सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो प्रैक्टिस में, तब तक के लिए जय हिंद।